नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं दानिश रजा खान और आप देख रहे हैं BNC News का विशेष कार्यक्रम the drk show. आज हमारे साथ में मौजूद है बुरहानपुर के भाजपा के वरिष्ठ नेता और बोल सकते हैं आपने ये शख्सियत ऐसी शख्सियत है जिनको आपने कहीं ना कहीं तो ज़रूर देखा होगा। तो मुलाकात करिए आदित्य प्रजापति। बहुत बहुत स्वागत है भैया आपका।
बहुत बहुत आपका स्वागत, धन्यवाद।
भैया पहला सवाल, जन्म कहाँ हुआ, शिक्षा कहाँ तक हासिल की और राजनीतिक सफ़र बताया अपना।
मेरा जन्म राजस्थान के अजमेर में हुआ। मेरी माँ अजमेर की रहने वाली थी और आ, मेरी शिक्षा मैंने बीकॉम बुरहानपुर के सेवा सदन कॉलेज से किया। उसके पश्चात एलएलबी फर्स्ट ईयर मैंने भोपाल के कैरियर कॉलेज से किया। सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर मैंने इंदौर के क्रिश्चियन कॉलेज से किया।
किन किन संगठनों की आपने राजनीति की है और किन किन सामाजिक संगठनों में आप अब तक के रहे हैं?
देखिए, जब व्यक्ति युवा रहता है और जब उसका पहला पड़ाव रहता है, जब उसको ज़्यादा ज्ञान नहीं रहता है, तब उस समय मैं कुछ दिन के लिए कांग्रेस में सदस्य रहा। लेकिन जब मुझे अकल आ गई, जब मैंने देख लिया कि मुझे कहाँ काम करना चाहिए, कहाँ नहीं करना चाहिए, किन लोगों के साथ मुझे काम करना चाहिए, राष्ट्र के हित में कहाँ काम करना चाहिए, उस समय मैंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर।
राजनीतिक सफ़र बताइए।
राजनीतिक सफ़र यह है कि मैं विगत तेईस चौबीस सालों से भारतीय जनता पार्टी के लिए काम करता हूँ और लगातार भारतीय जनता पार्टी के लिए काम कर रहा हूँ। आज की स्थिति में सांसद जी का प्रतिनिधि हूँ और पिछले महापौर चुनाव के अंदर माधुरी पटेल जी का मैं अभिकर्ता था और मुझे जो जिम्मेदारी समय समय पर दी जाती है, पिछले चुनाव के अंदर सांसद जी का काम देखा और अभी जो दस नंबर वार्ड का मैं प्रभारी था, वहाँ से पहली बार भारतीय जनता पार्टी पार्षद के रूप में जफर खान जीते हैं।
आदित्य जी एक बात बताइए, परिवार आपका कांग्रेसी रहा है और आप भी कांग्रेस में, आपने जैसे कहा मैं भी कांग्रेस में ही था कुछ दिन तक के, क्या कारण ऐसी क्या परिस्थिति बनी उस समय कि आपने जो है कांग्रेस छोड़कर, इतनी वरिष्ठ आप बोल सकते हैं पुरानी पार्टी छोड़कर आपने जो है भाजपा में आ गए? क्या आपको उस तरीके का वहाँ पे सम्मान नहीं मिल रहा था?
देखिए, मेरा नहीं, मेरा परिवार ऐसा कांग्रेसी रहा ऐसा नहीं बोल सकते, लेकिन व्यक्तिगत रूप से आ, मेरे परिवार के संबंध से जिन लोगों के साथ रहे उनके लिए काम किया मेरे पिताजी ने, मेरे चाचा जी ने, मेरी बुआ जी ने, तो उनके व्यक्तिगत संबंध उस उस समय ठाकुर परिवार के साथ थे, इसलिए उनके साथ काम करते थे। लेकिन ऐसा नहीं बोल सकते कि कांग्रेस ही रहा। पिछले 20-25 वर्षों से मेरा परिवार भारतीय जनता पार्टी को वोट देता है।
भारतीय जनता पार्टी को वोट देता आया है। तो बोल सकते हैं कि 20-25 साल पुरानी बातें हैं।
हाँ, 25 से 30 साल पुरानी बातें हैं ये, जब मेरा परिवार कांग्रेसी था। अभी वर्तमान में मेरा परिवार कांग्रेसी नहीं है और मेरे परिवार का कोई भी सदस्य कांग्रेस का कोई सदस्य नहीं है, लेकिन वो उस समय था जब ठाकुर परिवार के साथ हमारे व्यक्तिगत संबंध होते थे।
व्यक्तिगत संबंध आपने बताया है, लेकिन आज भी सोशल मीडिया हो गई, मार्केट हो गई, भाजपा के अंदर भी ऐसा चलता है।
हम्म।
कांग्रेसी भी कहते हैं कि वो हाँ, कांग्रेस छोड़कर भाजपा में गए थे। और बात करें अगर आपकी तो कुछ भाजपा के नेता भी जो है ग्वालियर चंबल साइड में कहते हैं कि जो लोग कांग्रेस से भाजपा में आते हैं उन लोगों को सम्मान नहीं मिलता है, ठीक है, हम्म।
हम्म।
ऐसा भाजपा के नेता कहते हैं, ठीक है। क्या लगता है आपको, आपको सम्मान मिलता है भाजपा में?
मेरे को पूरा सम्मान मिलता है और मुझे जो सम्मान आज की स्थिति के अंदर बुरहानपुर में मुझे आदित्य प्रजापति नाम से जानते हैं तो उसके पीछे भारतीय जनता पार्टी है। मैं भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूँ, इसलिए मुझे बुरहानपुर में सम्मान मिलता है। ऐसा ऐसा कहना, जो लोग ऐसा कहते हैं कि जो लोग कांग्रेस छोड़ के भारतीय जनता पार्टी में आते हैं उन्हें सम्मान मिलता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। भारतीय जनता पार्टी अपने छोटे से छोटे कार्यकर्ता और बड़े से बड़े नेता को पूरा सम्मान देती
सांसद जी क्या प्रतिनिधि है, क्या कहेंगे सांसद जी के बारे में, किस रूप में देखते हैं उनके कार्यकाल को आप?
है। देखिए, सांसद जी का कार्यकाल अभी डेढ़ साल के लगभग हुआ है, तो उस उन डेढ़ साल के अंदर सांसद जी ने, सांसद जी के क्षेत्र में आठ विधानसभा आती है, आठों विधानसभाओं में सांसद जी ने जी जान लगा के काम करा है। जो काम करा है, देखिए, जब कोई काम करते हैं तो वो जब छोटी अवस्था में रहता है तो दिखता नहीं है, लेकिन जब धीरे धीरे कुछ समय निकल जाता है तो उसका कार्य दिखता है। तो अभी पहली अवस्था में सब काम सांसद जी के काम हैं। कई काम उन्होंने ऐसे कर दिए जो पहले नहीं हुए, लेकिन अब धीरे धीरे जब समय निकलता आएगा तो वो काम ऊपर आके दिखने लगेंगे।
क्या किया है, कुछ जनता देख रही है, गिना दीजिए।
देखिए, उन्होंने एक एक हमने पूरा एक लिस्ट बनाई है, उसको लिस्ट को मैं आपको दूंगा कि भारतीय सांसद जी ने क्या क्या काम किए हैं। बुरहानपुर विधानसभा, खंडवा विधानसभा, पंधाना विधानसभा में सब अभी कई जगह देखिए डैम बने हैं, पंधाना विधानसभा में, खंडवा विधानसभा में, बुरहानपुर विधानसभा में। देखिए, अभी जो काम इतने दिनों से बंद पड़ा था, सांसद जी के आने के बाद में ही इंदौर और इंदौर से बुरहानपुर, इंदौर से इच्छापुर का सड़क का कार्य तीव्र गति से हो रहा है। आप जब जाएंगे देखेंगे कितनी तीव्र गति से कार्य हो रहा है, तो ये बहुत बड़ी सफलता है सांसद जी की।
सफलता मानते हैं इसे आप?
बिल्कुल सफलता मानता हूँ।
बिल्कुल, यहाँ पे रुकेंगे हम एक छोटे से ब्रेक के लिए।
तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है BNC News के विशेष कार्यक्रम the drk show के अंदर। आज हमारे साथ में मौजूद है बुरहानपुर के भाजपा के वरिष्ठ नेता आदित्य प्रजापति। भैया सवाल, क्या कार्य है सांसद जी के, बताइए।
देखिए, सांसद जी का अभी पिछले डेढ़ साल में ही इतना बड़ा कार्य हो रहा है, नेशनल हाईवे 753 का इंदौर से इच्छापुर, ये बहुत बड़ा कार्य है जो पहले कभी इतना बड़ा रोड कभी आज तक नहीं बना और द्रुत गति से बनता हुआ आ रहा है। मैं इसके लिए माननीय गडकरी जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा और सांसद जी को भी धन्यवाद दूंगा। आप अगले डेढ़ साल में दानिश भाई, बुरहा डेढ़ साल के अंदर आप दो से ढाई घंटे में इंदौर पहुंचेंगे बाय रोड।
जो बात आप कह रहे हैं, पिछले दिनों सीएम साहब ने भी ऐसे ही कहा था, जिसको लेकर कांग्रेस ने कड़ा विरोध दर्ज कराया था, क्या कहेंगे फिर?
हम्म हम्म। कांग्रेस का काम है भारतीय जनता पार्टी के कार्यों के कड़ा विरोध दर्ज करा, उन्होंने तो कभी ऐसे काम करे ही नहीं है। आज इतना इतना बड़ा मार्ग बन रहा है। देखिए, महू अकोला रोड का कन्वर्जन चालू हो गया है ब्रॉडगेज का कन्वर्जन चालू हो गया है। ये इतने बड़े काम हैं कि बुरहानपुर की जनता को इससे, इसके पहले कभी ये काम हुए ही नहीं, जो सांसद जी के कार्यकाल में ये काम हो रहे हैं।
तो बोल सकते हैं कि कांग्रेस के कार्यकाल में कुछ नहीं हुआ बुरहानपुर में।
नहीं, कांग्रेस के कार्यकाल में भी हुआ, मैं ऐसा बिल्कुल मना नहीं करता, ऐसा बिल्कुल नहीं बोलता हूँ कि कांग्रेस के समय में काम नहीं हुए, लेकिन कांग्रेस के समय में भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा हुआ, काम कम हुआ।
किस तरीके का भ्रष्टाचार?
देखिए आपको दानिश भाई, मैं इंदौर पढ़ता था और हम जाते थे तो हमको इंदौर जाने में बुरहानपुर से यदि आप बस में बैठते थे, पुराने लोगों को मालूम होगा, दस दस बारह बारह घंटे लगते थे और इंदौर जाने में तीन बार बस पंचर होती थी। लोगों को नानी दादी आ जाती थी दिग्विजय सिंह के काल का, काल, काल के अंदर कि वो इंदौर जाए कैसे। लोगों ने इंदौर जाना छोड़ दिया था, लोग बम्बई जाके खरीदी करते थे। व्यापारियों से पूछे आप तो, जो जो बुरहानपुर के व्यापारी थे, जो सवेरे जाके रात में इंदौर से काम करके आते थे, उन्होंने इंदौर जाना छोड़ दिया था। वो यहाँ से बैठ के ट्रेन से जाते थे बम्बई और वहां से खरीदी करके बुरहानपुर वापस आते थे, ना कि इंदौर जाना उनको पसंद था, क्योंकि दस बारह घंटे लगते थे, उसमें आदमी थक जाता था।
अभी भी लेकिन पाँच घंटे लगते हैं इंदौर जाने में।
देखिए अभी पांच घंटे लग रहे हैं, वो क्यों लग रहे हैं कि काम चल रहा है रोड का, रोड का काम चल रहा है। इंदौर से तो बहुत जल्दी तेजी से निर्माण कार्य चल रहा है। दो तीन भागों के अंदर उस रोड को बांटा है, दो में तो तेजी से काम चल रहा है और बोरगांव से इच्छापुर का कार्य एक अक्टूबर के बाद शुरू हो जाएगा।
तो बोल सकते हैं कि अब जल्द ही बुरहानपुर जनता को एक नया रोड की सौगात मिलने वाली है,
हाँ, नए रोड नहीं, लेकिन बड़े रोड की, नेशनल हाईवे की आपको सौगात मिलने वाली है। पहले वो स्टेट हाईवे होता था, अब वो नेशनल हाईवे होगा। और उसके बाद में सांसद जी के कार्यकाल के अंदर माननीय नितिन नितिन गडकरी ने बुरहानपुर से अंकलेश्वर रोड का एक स्वीकृत कर दिया है। बुरहानपुर से अंकलेश्वर नेशनल हाईवे बनेगा, बड़े बड़े रोड बनेंगे, बुरहानपुर चारों तरफ से कनेक्टिविटी रोड की हो जाएगी बुरहानपुर की,
जिसकी वजह से बुरहानपुर का विकास होगा।
बिल्कुल विकास होगा। देखिए जिस देश में सड़कें अच्छी होती है उसका विकास होता है। बुरहानपुर की सड़कें बहुत जल्दी अच्छी हो जाएगी। मैं अंदर की बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि अंदर अभी विकास कार्य चल रहा है, पाइपलाइन डल रही है, सब हो रहा है। मैं बाहर की बात कर रहा हूं, जो बुरहानपुर के आसपास के जो मुंबई है, नागपुर है, अंकलेश्वर है, इंदौर है, अकोला है, ऐसे बड़े शहरों से डायरेक्ट कांटेक्ट हो जाएगा बुरहानपुर का। और वो पिछले डेढ़ साल के अंदर जो सांसद जी का कार्यकाल रहा है और नौ साल के अंदर जो मोदी जी का कार्यकाल रहा है उसमें होगा।
चलिए जल्द ही इन्हें बुरहानपुर की जनता को रोड तो मिल जाएगा, नेशनल हाईवे, लेकिन बात बुरहानपुर की रोड के अंदर की बात कर ले कि शहर की सिटी की, जैसे आपने बताया आप भी भाजपा के वरिष्ठ नेता है, बुरहानपुर के रोड की जो अंदर शहर के हालात है उससे आप वास्तव में आप जानते होंगे।
हम्म। जी जी, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि अंदर के रोड खराब है। उसका कारण है कि अभी पाइपलाइन डली है और उसका काम अभी भी चालू है। कहीं कहीं पाइपलाइन डैमेज हुई है उसको जोड़ रहे हैं। तो जब एक बार नया काम शुरू होता है, देखिए ये बहुत बड़ा काम हुआ है, जलावर्धन योजना का हर घर पे, घर पर नल लगे हैं, तो इसको ठीक करते करते थोड़ा समय लगेगा, लेकिन निश्चित रूप से हमारे महापौर जी अतुल पटेल जी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार सांसद जी के माध्यम से जल्दी ही रोड भी ठीक हो जाएंगे।
लेकिन आदित्य जी, कितना टाइम लगभग महापौर अनिल भोसले जी थे उस समय, उसके बाद में कई बार कितने दिन तक, कितने साल तक के बोल सकते हैं हम कि कोरोना से लेकर तो परिषद ढप रही है।
जी। देखिए, कोरोना काल के अंदर बहुत सारे काम नहीं हो पाए, कोरोना इसका बहुत बड़ा
और कांग्रेस इसको लेकर हमेशा विरोध करते रहती है।
नहीं, कांग्रेस का काम है विरोध करना, वो उनको करना भी चाहिए, वो उनका काम करें, लेकिन कोरोना काल के अंदर बहुत सारे काम नहीं हो पाए। आ, मैं तो इस बात के लिए प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देता हूं कि कोरोना काल के समय जब पूरी दुनिया हिल गई, उस समय भारत खड़ा रहा। हर व्यक्ति को मुफ्त में वैक्सीन लगी है, ये कोई छोटी मोटी बात थोड़ी है। इतने एक सौ चालीस करोड़ का हमारा देश है, हर व्यक्ति को वैक्सीन लगी है, उसके कोई पैसे सरकार ने नहीं लिए। नहीं तो दूसरी सरकारों ने, दूसरे देशों, देश के सरकारों ने हजारों रुपए लिए हैं, लेकिन मोदी जी को मैं बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि किसी से कोई पैसा नहीं लिया गया और इतनी बड़ी गंभीर बीमारी के अंदर, इतनी बड़ी बीमारी में भारत आज भी अडिग खड़ा हुआ है।
सांसद जी के प्रतिनिधि है आप, सोशल मीडिया पे चल रहा है और कुछ सांसद के समर्थक कह भी रहे हैं, लिख रहे हैं, जल्द ही मोदी के मंत्रिमंडल के अंदर जो है ज्ञानेश्वर पाटिल जी का नाम होगा, क्या कहेंगे आप?
हम्म। हम्म। देखिए, आपके मुंह में घी शक्कर ऐसा हो जाए तो मैं तो आपको सबसे पहले मिठाई मैं आपको खिलाऊंगा। यदि बुरहानपुर को हमारे सांसद जी यदि मंत्रिमंडल में जाते हैं तो ये तो बुरहानपुर और पूरे संसदीय क्षेत्र के लिए, विशेषकर बुरहानपुर के लिए गर्व की बात होगी कि पहली बार कोई सांसद देश के मंत्रिमंडल में काम करेगा और इसका फायदा निश्चित रूप से पूरे संसदीय क्षेत्र को मिलेगा और बुरहानपुर को इसका फायदा ज़्यादा मिलेगा। तो मैं तो इसके लिए आपको, यदि आपने ऐसी जानकारी, ये विषय तो बड़े नेताओं का है, मोदी जी का है, लेकिन ऐसा होता है तो सबसे पहले मिठाई आपका मुंह मीठा मैं करूंगा।
अगर ऐसा हो तो कितना विकास होगा बुरहानपुर का, क्या अलग से होगा?
देखिए, मंत्री बनकर, मंत्री जब यदि सांसद जी ज्ञानेश्वर पाटिल जी मंत्री बनते हैं तो निश्चित रूप से बड़ा विकास होगा। अब उसके लिए नए, जब सरकार में वो रहेंगे, मंत्री वो बनेंगे तो नए प्रोजेक्ट्स आएंगे, बड़े-बड़े लोगों से बात करेंगे यहाँ फैक्ट्रीज लगाने के लिए, बड़े मेडिकल कॉलेज यहाँ पे एक संभावना है, ऐसे सब काम करेंगे तो बुरहानपुर में निश्चित रूप से यदि वो मंत्री बनते हैं तो बड़ा काम होगा।
आदित्य जी, शिक्षा के क्षेत्र में आपने क्या योगदान दिया है, क्या कर रहे हैं शिक्षा के क्षेत्र में भी? शिक्षा भी क्या है, काफ़ी जो गरीब तबका बुरहानपुर को बोला जाता है, यहाँ पे लोग रहते हैं, उन लोग शिक्षा से वंचित रहते हैं, तो आप क्या कर रहे हैं इस क्षेत्र में या क्या किया है आपने?
देखिए, मैं और मेरा परिवार पिछले 40 वर्षों से गरीब बच्चों के लिए दो स्कूल संचालित करता है। एक स्कूल बुरहानपुर में आर्य समाज के माध्यम से संचालित संचालित होती है, वैदिक विद्यापीठ जिसका नाम है, जिसमें गरीब बच्चों को शिक्षा दी जाती है। हमारा उद्देश्य पैसा कमाना नहीं है उसके अंदर। हम चाहते हैं कि हमारी संस्कृति बच्चों को आए, वेद वेद का पठन पाठन हो और बच्चे जो गरीब बच्चे हैं उनके लिए सरकार तो काम करती है, लेकिन संस्थाओं को भी काम करना चाहिए। तो मैं इस बात के लिए मैं मेरे परिवार को धन्यवाद देता हूँ, मेरी बुआ को, मेरे पिता को, मेरे चाचा जी को, जो जिन्होंने ऐसी स्कूल संचालित की जिसमें गरीब बच्चे पढ़ते हैं।
रिस्पांस क्या मिलता है जब बच्चे पास होके निकलते हैं, किसी बड़े ओहदे पर पहुँच जाते हैं, उसके बाद में जब बच्चा आपसे मिलने आता होगा, आपके परिवार वालों से क्या कहता है, क्या कहता है उसका चेहरा?
देखिए, मैं आपको उसका उदाहरण देता हूँ कि मैं इंदौर गया था एक साल पहले और मैं एटीएम में पैसे निकालने गया तो एक लड़का कब से बाहर खड़ा था। मैं सोच रहा हूँ कि ये मेरे लिए क्यों खड़ा है, मुझे बार बार देख रहा है, कब से देख रहा है। तो मैं थोड़ा सा ये कि यार ये लड़का क्यों, जब मैं निकला बाहर तो वो लड़का मेरे पैर पड़ने लगा। तो मैंने बोला भाई मैं ऐसे को जानता नहीं। बोले सर मैं आपकी स्कूल में पढ़ा हूँ और यहाँ पर इंदौर के अंदर मैं ये सर्विस में सर्विस करता हूँ और आपको देखा तो मैं रुक गया। तो बहुत खुशी होती है। ये तो इंदौर की बात है, लेकिन वैदिक विद्यापीठ के बच्चे जो निकले हैं, आज हमारी एक मेरी साथी ही अपोलो हॉस्पिटल में डॉक्टर है अहमदाबाद के अंदर, बुरहानपुर के वैदिक विद्यापीठ से पढ़े बच्चे, कोई ब्राज़ील में है, कोई अमेरिका में है, कोई बड़े बड़े ओहदों पे काम कर रहे हैं, इंजीनियर्स बहुत बड़े बड़े वैदिक विद्यापीठ से निकले हैं। तो इसमें तो खुशी होती है कि जब कोई गरीब बच्चे हमारी स्कूल में पढ़ के बाहर जाते हैं और बड़ा नाम करते हैं तो बहुत खुशी होती है।
आप एडवोकेट हैं, क्या सोचते हैं देश की न्यायपालिका को लेकर, जुडिशरी को लेकर?
देखिए, न्यायपालिका हमारा एक स्तंभ है और न्यायपालिका अपना अलग कार्य करती है, सरकार अपना अलग काम करती है। तो न्यायपालिका आप आज के परिदृश्य में देखेंगे तो इतनी स्पीड में काम हो रहा है न्यायपालिका में, केसेस इतनी जल्दी सॉल्व हो रहे हैं कि अब वकीलों के पास यह स्थिति आ गई कि हमारे पास केस कितने दिन रहेंगे। तो मैं न्यायपालिका को धन्यवाद दूंगा कि बहुत जल्द ही शीघ्र ही केसों का निराकरण हो रहा है और उससे जो लोगों को लाभ मिल रहा है वो बहुत अच्छा लाभ मिल रहा है। और जो 20-20, 25-25 साल पहले मुकदमे चलते थे वो अब साल दो साल तीन साल में निपट जाते हैं। तो इसके लिए मैं न्यायपालिका को धन्यवाद दूंगा। अच्छा न्यायपालिका के अच्छा काम हो रहा है।
लेकिन कांग्रेस कहती है और, और भी जो अन्य पॉलिटिकल पार्टी कहती है कि कहीं ना कहीं जो है न्यायपालिका को भी जो है बीजेपी सरकार दबा देती है। क्या किस बात की कितनी सच्चाई बोलते हैं इसमें?
बिल्कुल भी सच्चाई नहीं सच्चाई नहीं है। न्यायपालिका किसी भी से भी नहीं दब-, दबती है। हमारे जो जुडिशरी है, जो हमारे जजेस हैं, वो किसी एक पार्टी के नहीं है, किसी एक संस्था के नहीं है। वो जो फैक्ट्स होता है, जो आ, सच्चाई होती है, उस पर ही काम करते हैं। न्यायपालिका किसी से नहीं दबती है। ये तो आरोप है, यदि उनके खिलाफ में फैसला हो जाता है तो वो बोलते हैं न्यायपालिका न्याय जजेस बिक गए हैं, और यदि उनके फेवर में हो जाता है तो वो बोलते हैं नहीं सब अच्छा चल रहा है। तो ये तो उनका काम है विरोध करने का, करते रहेंगे।
करते रहेंगे। मोदी जी कुछ दिन पहले भोपाल आए थे कार्यकर्ताओं को संबोधित करने के लिए। वहाँ पर उन्होंने राजनीतिक जो है अब बातें बताई कार्यकर्ताओं को। वही उन्होंने एक शब्द कहा शरद पवार को लेकर। शरद पवार की भी लिस्ट काफ़ी लंबी है भ्रष्टाचार की। उसके कुछ ही दिन बाद में महाराष्ट्र सरकार के अंदर फेरबदल होता है। शरद पवार के भतीजे अजीत पवार जो बीजेपी की शिवसेना सरकार है उसमें शामिल हो जाते हैं।
हम्म।
एक तरफ मोदी जी शरद पवार के बारे में ऐसा कहते हैं, दूसरी तरफ शिंदे गुट के अंदर अजीत पवार शामिल हो जाते हैं जो कि बीजेपी की सरकार है। क्या कहेंगे फिर आप?
नहीं तो वो अ, अ, मोदी जी ने शरद पवार के बारे में बोला है, अजीत पवार के बारे में नहीं बोला, एनसीपी के बारे में बोला।
एनसीपी के बारे में बोला है,
अब वो बीजेपी में थोड़ी ज्वाइन हुए हैं,
उप मुख्यमंत्री तो बन गए,
उप मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन वो बीजेपी में ज्वाइन नहीं हुए।
समर्थन को दिया है और एक्सेप्ट भी हो गए, आपने एक्सेप्ट भी किया उनको।
हाँ देखिए, वो यदि वो शिवसेना में ज्वाइन हुए तो शिवसेना के साथ हमारी बीजेपी की सरकार है वहां पर, वो शिवसेना में ज्वाइन हुए हैं, उस तो इस बीजेपी में ज्वाइन होते तो बात अलग थी। और वैसे भी मोदी जी ने शरद पवार जी के बारे में बोला है, अजीत पवार जी के बारे में नहीं बोला।
लेकिन भ्रष्टाचार तो अजीत पवार ने भी किया, ऐसे आरोप उनके ऊपर भी लगे हुए हैं।
आरोप तो किसी पे भी लग जाता है, आरोप लगने में कुछ नहीं है, लेकिन आरोप सिद्ध भी तो होना चाहिए।
तो ऐसा मानते हैं कि आप अजीत पवार ने भ्रष्टाचार नहीं किया है?
मैं ऐसा मैं ऐसा नहीं मानता, मैं ऐसा नहीं मानता ना मैं ये मानता हूँ कि उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, वो विषय मेरा नहीं है, वो विषय वहाँ के लोगों को देखने का है। लेकिन अजीत पवार शिवसेना में शामिल हुए हैं और शिवसेना के साथ हमारा गठबंधन है, इसलिए वहां पर सरकार चल रही है।
कांग्रेस प्रवक्ता का कहना है कि जिन लोगों को जेल में होना चाहिए था आज वो बीजेपी में है।
ऐसा कांग्रेस प्रवक्ता का कहना है, बिल्कुल गलत कहना है कि जिन लोगों को जेल में होना चाहिए था वो आज बीजेपी में है। बीजेपी में सब राष्ट्रभक्त लोग हैं और बीजेपी एक राष्ट्रभक्त पार्टी है। बीजेपी जो कहती है वो करती है। तो कांग्रेस प्रवक्ता तो अब उनके पास कोई काम नहीं रह गया है, उनको सिर्फ लांछन लगाने का काम रह गया है, तो उनका ऐसा बोलना गलत है।
कर्नाटक में बीजेपी की हार हुई है, क्या लगता है इस बार एमपी के अंदर फिर बीजेपी फिर से बाजी मार पाएगी?
निश्चित रूप से एमपी के अंदर बीजेपी सरकार बना रही है। कर्नाटक की परिस्थिति अलग थी, वहाँ जातिगत समीकरण के आधार पर बहुत ज़्यादा स्थिति रहती है, लेकिन एमपी में ये स्थिति नहीं है। एमपी में इतनी स्थिति जातिगत नहीं रहती। एमपी में विगत 19 वर्षों से शिवराज सिंह सरकार ने मोदी जी के नेतृत्व में नौ साल से बहुत बड़े बड़े काम किए हैं। हमारे पास बच्चा जन्म के पहले से उसके मर व्यक्ति के मरिए व्यक्ति के निधन तक सभी योजनाएँ। ऐसा कोई परिवार नहीं है जिसने भारतीय जनता पार्टी की शिवराज सरकार का लाभ नहीं लिया होगा, मोदी जी की योजनाओं का लाभ नहीं लिया होगा, ऐसा एक भी परिवार नहीं है। हर व्यक्ति को, हर परिवार को भारतीय जनता पार्टी की योजनाओं का लाभ मिलता है, मिल रहा है। इसलिए निश्चित रूप से आगामी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है।
2018 में जो घटनाक्रम हुआ था, बीजेपी की सरकार गिर गई थी, बनी ही नहीं थी। बाद में फिर कुछ विधायक बीजेपी में आ जाते हैं कांग्रेस के और भाजपा अपनी सरकार बना लेती है। एक तरफ कमलनाथ कहते हैं, दूसरी तरफ पूरी कांग्रेस ये कहती है कि ये बनाई हुई सरकार है, जनता ने नहीं चुनी बल्कि बीजेपी ने खुद विधायकों को खरीदा। कितनी बात को आप सच्चाई मानते हो और इस ऐसे एडवोकेट आप इसको भी क्या बताएंगे?
देखिए, कोई खरीदा वरीदा वाली जो बात है, ये सब फालतू बात है, ये ऐसा कोई स्थिति नहीं रहती। हाँ, निश्चित रूप से हमा हमें आ, सरकार बनाने का जो हमारा आंकड़ा था वो नहीं था, लेकिन जो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के नेतृत्व में जितने विधायक थे उनका कांग्रेस में दमन हो रहा था, उनका दम घुट रहा था। उन्होंने सोचा कि एक अच्छे दल के साथ में मिलकर सरकार बनाना है, हमने उनके साथ गठबंधन कर गठबंधन करके सरकार बनाई है और पिछले साढ़े तीन साल से सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है।
अभी भी जो लेकिन जो सिंधिया जी के समर्थक थे, हाँ, जो मंत्रिमंडल के अंदर शामिल है, कैबिनेट मंत्री के अंदर, अभी भी उनको ऐसा कुछ बगावत की खबरें सुनने में आ रही थी, क्या कहेंगे फिर? क्या सम्मान नहीं दे रही उनको भाजपा?
नहीं, भाजपा ने सम्मान दिया है। देखिए, जितने विधायक, जितने नेता माननीय ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के साथ थे, सबको टिकट दिया है और सब उसमें से बहुत सारे लोग जीत के आए, उसमें से मंत्री बने, सबको सम्मान दिया है। ऐसा तो कहीं है ही नहीं कि किसी को सम्मान नहीं दिया।
तो फिर बगावत की खबरें कहाँ से आ रही है?
बगावत की खबरें तो देखिए ये चलता रहता है कि, कि ये नाराजगी बहुत बड़ी हो गई है, इसको टिकट नहीं दिया तो वो बगावत करेगा, उसको टिकट नहीं दिया तो वो बगावत करेगा। तो ये ऐसे कई जगह पे ऐसी खबरें आती रहती है, तो इसको तो भूल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। हम अपना काम करते रहें और भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से आगामी विधानसभा में सरकार बना रही है।
बात बुरहानपुर की कर लेते हैं, क्या सोचते हैं बुरहानपुर को लेकर, यहाँ के विकास को लेकर आप?
बुरहानपुर में विकास पहले से हुआ है, लेकिन इसमें और संभावना है। बुरहानपुर में आ, मैंने अभी पहले भी एक न्यूज़ चैनल को आ, कहा था कि सांसद जी ने अभी शिवराज सिंह की सरकार को एक प्रपोजल दिया है ताप्ती नदी पर कॉरिडोर बनाने का। जैसे अहमदाबाद में <clears throat> साबरमती नदी पर कॉरिडोर बना है, ऐसा एक प्रपोजल दिया है और निश्चित रूप से जल्दी वो स्वीकृत होगा। एक वो संभावना है, मेडिकल कॉलेज की संभावना है, मेडिकल कॉलेज यहाँ होना चाहिए, इसके लिए हम आगे काम करेंगे। और टेक्सटाइल के ऊपर भी बहुत बड़ा काम हो सकता है। आ, हमारा जो बुरहानपुर है वो टेक्सटाइल के लिए पूरे भारत में फेमस है। इस पर भी हम उद्योगपतियों के साथ बैठ के बैठेंगे कि इसमें और क्या हम प्रोग्रेस कर सकते हैं। केला फसल को लेके बड़ा काम हो सकता है। केला का केला केले की फसल हमारी पूरे भारत में यहाँ से यहाँ का केला फेमस है, इस पर भी काम हो सकता है। तो अभी आगामी विधानसभा के बाद इस पर बैठ के बड़े नेताओं से बात करेंगे और सरकार से बात करेंगे कि इसमें क्या-क्या संभावनाएं और हो सकती है। देखिए, बुरहानपुर का जो कपड़ा है वो सस्ता कपड़ा है, वो पूरे भारत में जाता है, लेकिन हम महंगा कपड़ा भी बना सकते हैं। शूटिंग शर्टिंग के अंदर हम हम बनाने लगे हैं। टेक्सटाइल, ये जो स्कूल यूनिफॉर्म है हमारा, भारत का 30 से 40 प्रतिशत का स्कूल यूनिफॉर्म बुरहानपुर में बन रहा है। ये हमारे लिए गर्व की बात है। इसके लिए मैं बुरहानपुर के उद्योगपतियों को धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने अपनी बहुत मेहनत करके बुरहानपुर का नाम भारत में झंडा गाड़ दिया है।
बिल्कुल आदित्य जी, यहाँ पे हमारे सवाल आपसे जारी रहेंगे, लेकिन यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। जब तक कि आप लोग भी देखते रहिए BNC News. तो ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है BNC News के विशेष कार्यक्रम the drk show के अंदर। आज हमारे साथ में मौजूद है बुरहानपुर भाजपा के वरिष्ठ नेता आदित्य प्रजापति। भैया ये बताइए, पार्टी के सभी कार्यक्रमों के अंदर आप सक्रिय है, सोशल मीडिया पे भी आप एक्टिव है, क्या चुनाव लड़ने का इरादा है?
भारतीय जनता पार्टी मौका देगी तो बिल्कुल चुनाव लड़ूंगा। भारतीय जनता पार्टी जो काम देगी वो काम करूंगा।
क्या क्या करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी जो बोलेगी, भारतीय जनता पार्टी बोलेगी कि झाड़ू लगाना, झाड़ू लगाएंगे। भारतीय जनता पार्टी बोलेगी चुनाव लड़ो तो चुनाव लड़ेंगे, उसमें क्या है।
अच्छा, ये बताइए पार्टी आपको टिकट क्यों दे?
नहीं, पार्टी तो खुद सोचेगी कि किसको टिकट देना है। पार्टी
लेकिन कुछ तो बायोडाटा लेगी आपसे पार्टी, क्या बताएगा पार्टी को अपनी जो है, जब आपने जब दावेदारी करी दी है तो क्या बताएंगे फिर?
भाई आ, मैं भारतीय जनता पार्टी का एक कार्यकर्ता हूं और आ, भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं को टिकट देती है और कार्यकर्ताओं को ही नेता बनाती है। तो भारतीय जनता पार्टी को यदि ऐसा लगेगा कि आदित्य प्रजापति को टिकट देना है तो बिल्कुल लड़ेंगे।
तो यानी चुनाव लड़ेगा अगर पार्टी विश्वास जताती है तो?
बिल्कुल, यदि पार्टी बोलेगी तो मैं बिल्कुल लड़ूंगा। दावेदारी जरूर करी है मैंने, दावेदारी करना स्वाभाविक भी है। व्यक्ति जब राजनीति करता है तो वो सोचता है कि कभी ना कभी चुनाव लड़े, तो दावेदारी करी है। भारतीय जनता पार्टी मौका देगी तो बिल्कुल चुनाव लड़ूंगा।
आदित्य जी, अगर पार्टी ने आप पे विश्वास जता लिया, टिकट भी दे दिया और मान लो आप विधायक भी बन गए, तो क्या काम करेंगे जो अब तक के ना भाजपा ने कर पाए ना कांग्रेस ने किए बुरहानपुर के लिए?
देखिए, मेरी नज़र में सबसे पहले एक मेडिकल कॉलेज बुरहानपुर में होना चाहिए। इसके लिए <clears throat> सरकार से बात करके मेडिकल कॉलेज एक यहाँ पर होना चाहिए, उसके लिए बात करूँगा। और दूसरा, बड़े उद्योगपतियों से, बुरहानपुर में आ, कोई बहुत बड़ा उद्योग नहीं है। उद्योग तो हैं और अभी कुछ ग्रुप्स ने बड़े बड़े उद्योग लगा लिए जहाँ पाँच पाँच हज़ार आदमी काम कर रहे हैं, लेकिन कोई बड़े बहुत ही बड़ी इंटरेस्ट इंडस्ट्री यहाँ पे लाना है तो बड़े उद्योगपतियों से बात करेंगे, उनको सरकार के माध्यम से संभव होगा तो सर सस्ती ज़मीन दिलाकर, पावर दिलाकर उनको कहेंगे कि बुरहानपुर में उद्योग लगाए और जिससे बुरहानपुर के लोगों को रोजगार यहीं पे मिले। दूसरा, यहाँ संभावना फलोद्यान की बहुत है। फलोद्यान के लिए कृषकों को प्रोत्साहित करेंगे कि फलोद्यान लगाएं, क्योंकि बहुत मात्रा के अंदर बुरहानपुर से मजदूर पलायन कर जाते हैं, नासिक, नागपुर, आसपास दूसरी जगह पे, तो बुरहानपुर के पास मजदूर नहीं रहते। तो यदि फलोद्यान यहाँ लगेंगे तो यहीं पर लेबर रहेंगे, लोगों को बाहर जाना नहीं पड़ेगा। केला फसल के रूप, केला फसल पे भी बहुत बड़ा काम हो सकता है। वो केला फसल के जो बाय प्रोडक्ट्स हैं यहाँ बन सकते हैं, उस पर भी काम बहुत बड़ा हो सकता है। टेक्सटाइल पे बड़ा काम बुरहानपुर में निश्चित रूप से जब मौका मिलेगा, ऐसा कुछ होगा तो बिल्कुल उस पर काम करेंगे।
आप युवा है, हम्म। युवा नेता है आप। भाजपा भी इस बार युवाओं पर ज़्यादा ज़्यादा फोकस कर रही है। वही कांग्रेस भी जो है अपनी जो इकाई पार्टियाँ है एन एस यू आई युवा कांग्रेस सबको सक्रिय कर दिया है। क्या लगता है युवा वोटरों को आप किस तरह से साधेंगे? क्या रणनीति रहेगी आपकी इस बार?
देखिए, युवा वोटर जो अभी 18 साल के आसपास के जो युवा वोटर हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का काम अपने पैदा होने के समय से देखा है। तो युवा वोटर तो शिवराज जी के काम को देख के, मोदी जी के काम को देख के निश्चित रूप से वो भारतीय जनता पार्टी के लिए अपना मतदान करेंगे। अभी कुछ दिन पूर्व ही बुरहानपुर में युवा सम्मेलन हुआ था, उसमें बहुत आयत मात्रा में युवा वोटर आए थे। तो उससे ही देख के लगता है कि जो युवा वोटर हैं वो भारतीय जनता पार्टी के साथ में है। और जब एक पार्टी किसी युवा को मौका देती है तो एक गैप खत्म हो जाता है, एक पीढ़ी का गैप खत्म हो जाता है। सोचने समझने की स्थिति युवाओं के साथ में युवाओं की ज़्यादा रहती है। आ, हमारे आ, मैं समझता हूँ कि 68 परसेंट शायद युवा वोटर हैं, मैं कुछ गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन 68 परसेंट मुझे आंकड़ा हाँ आसपास में युवा वोटर हैं।
के आसपास में।
तो जब कोई युवाओं को मौका मिलता है तो युवा वोटर तो वैसे भी युवाओं के साथ में रहते हैं और बहुत सारे जो युवाओं की तकलीफ़ें हैं उनको दूर करेंगे और कोशिश करेंगे कि युवा, मैं अपना उद्देश्य बताऊं कि युवा राष्ट्रभक्त बने। राष्ट्रभक्ति देखिए, एक समय था मोदी जी के पूर्व जब राष्ट्रभक्ति युवाओं में नहीं थी, लेकिन कुछ सालों से जब से मोदी जी सत्ता में आए हैं, मोदी जी तब से युवाओं में राष्ट्रभक्ति की भावना बढ़ी है। तो राष्ट्रभक्ति के प्रति युवाओं को आकर्षित करेंगे, ऐसे काम करेंगे कि जो युवा है वो राष्ट्रभक्त बने, तो अपने आप ही युवा भारतीय जनता पार्टी को वोट देगा।
तो आपको नहीं लगता कि जो राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा थी हम्म। उसका असर कहीं ना कहीं एमपी में देखने को मिलेगा?
कोई असर नहीं दिखेगा। यहाँ पर जब भारत जोड़ो यात्रा यहाँ से निकली तो उसमें कितने लोग थे तो हमको दिख रहा था, यहीं से निकली थी इस रोड के बाहर से, तो उसमें कितने लोग थे, कोई उसका कोई असर एमपी में नहीं होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा।
नहीं होगा भाई, क्यों नहीं पड़ेगा?
नहीं उनके आ, आ, उन
वो तो मोहब्बत की दुकान लेके चल रहे हैं, उनका ऐसा विजन है, मैं मोहब्बत की दुकान, नफरतों के बाजार में मैंने मोहब्बत की दुकान खोला हूँ।
हाँ? देखिए, मोहब्बतों की दुकान नहीं होती कभी, मोहब्बत दिल में रहती है, दुकान में मोहब्बत कभी नहीं मिलती। जिस दुकान पे यदि मोहब्बत बिकने लग जाए वो व्यापार होता है। तो मोहब्बत की दुकान नहीं होती, मोहब्बत दिल में रहती है। और मोहब्बत मोहब्बत दिल से निकलकर जब व्यक्ति राष्ट्र से मोहब्बत करता है तो वो जाके भारतीय जनता पार्टी के कमल के निशान पर अंगूठा दबाता है।
बहुत बहुत शुक्रिया हमको समय देने के लिए।
धन्यवाद।
तो ये आदित्य प्रजापति जी से जिनसे हमने बात की है, क्या कुछ इनका कहना पड़ा है हमने आपको बताया है। तो इसी तरह की तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे BNC के साथ। अगले हफ्ते फिर होगी किसी नई शख्सियत के साथ मुलाकात। जब तक कि आप लोग भी देखते रहिए BNC News. नमस्कार।